हेलो एवरीवन, आप सबका अपना परिवार mastclasses में आप सबका तहे दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियोज़ में हम आप सबको class-10th के अंतर्गत आने वाले भौतिकी के इम्पोर्टेंट है ना ऑब्जेक्टिव प्रश्न से रूबरू कराने वाले हैं, जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम है तो वीडियो को अंत तक देखें और अपने तैयारियों को मुकम्मल करें, आकलन करें कि आप में कितना है दम, देखेंगे हम। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आपका है, हम फटाफट उन सब क्वेश्चनों से रूबरू कराएंगे मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, ठीक है। तो पहला है, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता है? जल, कांच, प्लास्टिक और मिट्टी। आप लोग को ना कमेंट करके ऑप्शंस मिलाना है कितने आपके सही होंगे। तो देखिए, पहले का एकदम बिल्कुल राइट आंसर डी होगा, मिट्टी। मिट्टी जो होता है ना, इसका इस्तेमाल लेंस बनाने में नहीं होता। ओके, चलिए दो नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, आपका दूसरा सवाल कहता है, एक उत्तल लेंस की क्षमता एक डायोप्टर है तो लेंस की फोकस दूरी होगी दस सेंटीमीटर माइनस दस, फिर आगे है सौ और डी है माइनस सौ सी एम। तो देखिए, एक डायोप्टर दिया है तो आपको फोकस बताना है, तो आपको सूत्र पढ़े है पी बराबर वन बटा एफ, क्षमता निकालने का। तो यही एफ बराबर आपका हो जाएगा वन बाई पी। तो वन बटा पी का मान ये है, ये जो है पी का मान, तो वन, तो वन जो आया आपका मीटर में आया, जिसको आगे हम सौ सेंटीमीटर कह सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए दो का सी राइट आंसर होगा, जिनका भी कमेंट में सी है सही है। तीन नंबर क्वेश्चन देखिए, तीन आपका सवाल कहता है कि किसी बिंब का वास्तविक तथा समान साइज का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए उत्तल लेंस के सामने कहाँ रखना चाहिए। क्वेश्चन आया है। पहला ऑप्शन देख सकते हैं, लेंस के मुख्य फोकस पर, फोकस दूरी की दुगनी दूरी पर, सी है अनंत पर और डी है लेंस के प्रकाशिक केंद्रता तथा मुख्य फोकस के बीच। तो देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, इसका एकदम बिल्कुल राइट आंसर बी होगा, है ना, फोकस दूरी की दुगनी दूरी पर। तीन का बी राइट आंसर है। चार नंबर क्वेश्चन देखिए, चार है, गोलीय दर्पण तथा पतले गोलीय लेंस दोनों की फोकस दूरियां जो है माइनस पंद्रह सी एम है। तो दर्पण तथा लेंस संभवतः क्या है? दोनों अवतल है, दोनों उत्तल है, दर्पण अवतल तथा उत्तल लेंस, दर्पण उत्तल तथा अवतल लेंस। तो देखिए चार का आप लोग कमेंट में जवाब बताइएगा। आइए हम इसके राइट आंसर बताते हैं। चार का आपका एकदम बिल्कुल राइट आंसर ये होगा, दोनों अवतल, ठीक है। क्या होगा? दोनों अवतल होगा चार का, ये एकदम क्लियर हो गया। चलिए पांच नंबर क्वेश्चन पे देखते हैं, बहुत इजी क्वेश्चन और परीक्षा में तो ये पूछता ही रहता है हरदम कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम। बिल्कुल इजी, तो आप लोग जानते हैं दो नियम, और जिनका भी कमेंट में दो है एकदम सही है। और सिक्स क्वेश्चन देख सकते हैं कितनी बार आया हुआ है, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम, तो ये भी आपका एकदम बी राइट आंसर होगा दो। तो ये दोनों एकदम इजी थे, आसान भी थे। सात नंबर क्वेश्चन देखिए, पंद्रह में पूछा है ये क्वेश्चन, कहता है कि सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है, है ना, अवतल का होता है, उत्तल का होता है, अवतल लेंस या उत्तल लेंस। तो सात का आपका एकदम बिल्कुल राइट आंसर डी होगा, उत्तल लेंस। जिनका भी कमेंट में डी है सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपके सामने देखिए क्वेश्चन आठ है।
ठीक है ना। देखिए आठ नंबर क्वेश्चन, किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है, फेमस क्वेश्चन, साइन आई बटा साइन आर, साइन आर बटा साइन आई, साइन आई गुने साइन आर और डी है sine i plus sine r. तो देखो मेरे प्यारे स्टूडेंट, इसका एकदम आपका बिल्कुल राइट आंसर ए होगा, sine i plus sine r, है ना। ये अपवर्तनांक इसे म्यू बराबर कहते हैं, म्यू बराबर साइन आई, इसे स्नेल का नियम भी कहते हैं ना, इसे क्या कहते हैं, स्नेल का नियम, याद रखिएगा। ओके, नाइन नंबर क्वेश्चन है कि एक उत्तल लेंस होता है सभी जगहों समान मोटाई का, बीच की अपेक्षा किनारों पर मोटा, किनारों की अपेक्षा बीच मोटा, इनमें से कोई नहीं। देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, ये आपका उत्तल लेंस इस तरह का होता है, तो ये किनारों पे क्या होता है, पतला होता है, लेकिन बीच में क्या होता है, मोटा। तो किनारों की अपेक्षा बीच में मोटा आपका सी राइट आंसर होगा। ओके, चलिए दस नंबर क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि अवतल लेंस का आवर्धन एम जो है ना बराबर होता है, क्या होता है, U by V, U V, U plus V और डी है वी बाई यू. तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आप लोग फटाफट कमेंट के जरिए बता सकते हैं, आइए हम बताते हैं, मिलाएंगे अपना आंसर। आवर्धन एम जो होता है ना वी बाई यू होता है, और जिनका भी कमेंट में दस का डी है राइट आंसर। फटाफट मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे क्वेश्चन हमने लाया है और चाहते हैं कि आप लोग को सब क्वेश्चन से रूबरू करा दूं। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, दस था ना, चलिए थोड़ा सा हिल गया है, ग्यारह देखिए। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि गोलीय दर्पण के फोकसांतर एवं वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध बताना है। बहुत इजी है, इसमें देखिए आर बराबर एफ बराबर आपने पढ़ा है आर बाई टू, तो इसको हम आगे आर बराबर टू एफ कह सकते हैं, ठीक है ना, आर बराबर टू एफ, जो कि आपके पहला ऑप्शन में ग्यारह का ए बिल्कुल राइट आंसर। ओके, चलिए बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, जिसमें लिखा हुआ है कि निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहते हैं, आपतन कोण, परावर्तन कोण, निर्गत कोण और डी है इनमें से कोई नहीं। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, इसका एकदम बिल्कुल बारह का ना राइट आंसर सी होगा, इसे निर्गत कोण कहते हैं। ओके, तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, तेरह आपका कहता है एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता, तो बहुत ईजी है, पी बराबर आप वन बटा वन करके करेंगे तो आपको वन ही मिलेगा, जो कि ये आपकी क्षमता होगी और आपके बी ऑप्शंस में है तेरह का बी राइट आंसर होगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह, चौदह है कि किसी अवतल दर्पण द्वारा काल्पनिक सीधा और तथा आवर्धित बनता है तो वस्तु की स्थिति होगी दर्पण तथा फोकस के बीच, फोकस तथा वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र पर और डी है वक्रता केंद्र से परे। तो चौदह का एकदम बिल्कुल राइट आंसर ए होगा, जिनका भी कमेंट में ए है राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन, किस दर्पण द्वारा प्रतिबिंब सीधा एवं छोटा बनता है? उत्तल, अवतल, समतल या इनमें से कोई नहीं। तो पंद्रह का देखिए आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। आइए हम आपको पंद्रह के राइट आंसर मिलाते हैं। पंद्रह का आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा उत्तल दर्पण में हमेशा सीधा और छोटा प्रतिबिंब बनता है। और सोलह नंबर क्वेश्चन देखिए है, अवतल दर्पण को क्या कहते हैं? अभिसारी, अपसारी, अभिसारी तथा अपसारी दोनों इनमें से कोई नहीं। तो सोलह का बिल्कुल आपका राइट आंसर ये होगा अभिसारी। ओके, चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपके लिए एकदम बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस लाए हैं, है ना। सत्रह है, उत्तल दर्पण से बना प्रतिबिंब होता है काल्पनिक छोटा, काल्पनिक आवर्धित, वास्तविक एवं छोटा, वास्तविक और आवर्धित। तो सत्रह का देखिए बिल्कुल राइट आंसर आपका ये होगा काल्पनिक एवं छोटा, जिनका भी कमेंट में सही है। ओके, और अठारह नंबर क्वेश्चन है, किस दर्पण द्वारा किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है? समतल से, अवतल से, उत्तल से, इन सभी दर्पण द्वारा। तो आप लोग कमेंट में जल्दी बताइए। आइए स्टूडेंट्स हम मिलाते हैं। अवतल दर्पण से ना हमेशा वास्तविक प्रतिबिंब भी प्राप्त किया जा सकता है, इसलिए अठारह का बी राइट आंसर होगा। ओके, उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपका है, किसमें बड़ा और वास्तविक प्रतिबिंब बनता है? समतल, उत्तल, अवतल और अवतल लेंस। तो इसका आपका है ना एकदम बिल्कुल राइट आंसर उन्नीस का देखिए, आवर्धित प्रतिबिंब बनाना हो, बड़ा प्रतिबिंब बनाना हो, इसके लिए अवतल का इस्तेमाल होता है, इसलिए उन्नीस का सी राइट आंसर है। बीस क्वेश्चन है कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब हमेशा वास्तविक होता है, काल्पनिक होता है, सभी वास्तविक तो कभी काल्पनिक होता है, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका हम करेक्ट आंसर बताते हैं। इसका आपका करेक्ट आंसर समतल द्वारा में काल्पनिक होता है, जिनका भी कमेंट में बीस का बी है एकदम सही है। ओके, आगे देखिए क्वेश्चन बीस के बाद इक्कीस। इक्कीस कहता है किसी वस्तु द्वारा आवर्धित प्रतिबिंब बनता है। आवर्धित का मतलब होता है बड़ा, है ना, कौन सा बड़ा प्रतिबिंब बनाना है, इसके लिए आपको क्या चाहिए? अवतल चाहिए, समतल, उत्तल या सभी प्रकार के दर्पण। तो देखो मेरे प्यारे रसगुल्ले, इसका हम राइट आंसर बताते हैं, फटाफट आंसर मिलाइएगा। इसका राइट आंसर आपका ये होगा अवतल, जिनका भी कमेंट में अवतल है सही है। बाईस एक काल्पनिक प्रतिबिंब हमेशा सीधा होता है, उल्टा होता है, तिरछा होता है, अंधा होता है। तो याद रखिएगा, इसका हम करेक्ट आंसर बता देते, कभी ना भूलिएगा। काल्पनिक प्रतिबिंब जो होता है हमेशा सीधा होता है, और जिनका भी कमेंट में बाईस का ए है राइट आंसर है। ओके, तेईस है कि किस दर्पण में हमेशा आभासी और छोटा प्रतिबिंब बनता है? अवतल, उत्तल, समतल और इनमें से कोई नहीं। तो तेईस का देखिए एकदम बिल्कुल राइट आंसर आपका बी होगा, उत्तल दर्पण। इसीलिए इसका उपयोग ना साइड मिरर में भी होता है, गाड़ी के साइड मिरर में, जानते ही होंगे आप लोग। चलिए है ना, बी राइट आंसर हो गया। फटाफट मेरे प्यारे फ्रेंड जो लोग अब भी आए हैं लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। उड़ने के लिए बना हूँ, उड़कर दिखाऊंगा, कोई लाख कांटे पर फिर भी उड़ता चला जाऊंगा।
किस दर्पण की फोकस दूरी जो होती है ना पॉजिटिव होती है, धनात्मक होती है, प्लस में, समतल, उत्तल, अवतल और इन सभी। तो देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, इसका हम राइट आंसर बताते हैं। इसका एकदम बिल्कुल राइट आंसर बी होगा। उत्तल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है हमेशा धनात्मक होती है। ओके, इस तरह से आती है तो ये आपका फोकस दूरी यहाँ पे बनता है जो कि पॉजिटिव होता है। ठीक है, पच्चीस है, गोलीय दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? ध्रुव और फोकस, जैसे ये दर्पण हो गया, यहाँ पे इसका ध्रुव है और यहाँ पे फोकस है, तो ये जो दूरी है ना ये वाला, इसको क्या कहते हैं? तो आप लोग जानते ही हैं, इसको फोकसांतर कहते हैं, इसलिए पच्चीस का बी राइट आंसर होगा। ओके, चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखिए कि आर और एफ के बीच संबंध बताना है, जिसको त्रिज्या और फोकस दूरी कहते हैं। एफ बराबर आर बाई टू, एफ बराबर आर, आर बराबर एफ बाई टू, डी है एफ बराबर टू आर. तो देखिए इसका एकदम बिल्कुल राइट आंसर आपका ए होगा, एफ बराबर R by two, A option is right answer. और सत्ताईस है कि हजामत बनाने के लिए किस दर्पण का प्रयोग होता है? उत्तल, अवतल, समतल और उपयुक्त तीनों। तो फटाक से कमेंट बताइए, इसका हम राइट आंसर बताते हैं, मिलाएंगे अपना। हजामती दर्पण में अवतल का इस्तेमाल होता है, बी राइट आंसर। अट्ठाईस कहता है सोलर कुकर में प्रयोग किया जाता है, क्या किया जाता है बताइए। आपके ऑप्शंस दिखाते हैं हम, क्या क्या ऑप्शंस हैं सोलर कुकर के लिए। देखिए आपका पहला ऑप्शन आता है कि अवतल दर्पण, उत्तल, समतल या उत्तल तथा अवतल दोनों। तो देखिए इसका एकदम बिल्कुल राइट आंसर आपका अवतल दर्पण होगा, अवतल दर्पण का उपयोग होता है। उनतीस क्वेश्चन है, सर्च लाइट की परावर्तक सतह होती है उत्तल, अवतल, समतल और उत्तल और समतल दोनों। तो देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, इसका एकदम बिल्कुल राइट आंसर आपका अवतल दर्पण हो जाएगा, जिनका भी कमेंट में बी है राइट आंसर है। चलिए तीस नंबर क्वेश्चन देखिए फटाफट कि रोगियों के नाक कान गला जो है जांच के लिए डॉक्टर प्रयोग करता है अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, अवतल या उत्तल लेंस। तो देखिए रोगियों की कान नाक जांच जो होता है ना वो अवतल दर्पण के उपयोग से होता है, एकदम बिल्कुल ए राइट आंसर है, तीस का ए। ओके, आगे देखिए इकतीस है कि पानी में डूबे उत्तल लेंस की जो फोकस दूरी होती है ना, हवा में इसकी फोकस दूरी की अपेक्षा अधिक होती है, कम होती है, अपरिवर्तित रहती है, डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट थर्टी वन का एकदम बिल्कुल राइट आंसर आपका जो होगा बी होगा, कम होती है। ओके, कम हो जाती है, जिनका भी कमेंट में बी आ रहा है सही है। चलिए आइए मेरे प्यारे स्टूडेंट्स हम आपको थर्टी टू क्वेश्चन से मिलाते हैं। उत्तल लेंस में बना प्रतिबिंब होता है बराबर और सीधा, वास्तविक और उल्टा, वास्तविक और सीधा, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से कमेंट में बताइए। देखिए हम इसके राइट आंसर बताते हैं। उत्तल लेंस में बना प्रतिबिंब जो होता है ना वो आपका ना वास्तविक होता है, और जो प्रतिबिंब वास्तविक हो वह हमेशा उल्टा हो जाता है, इसलिए थर्टी टू का बी राइट आंसर होगा। ओके, थर्टी थ्री है उत्तल लेंस द्वारा काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है जब बिंब, बिंब का मतलब होता है वस्तु, ठीक है, जब वस्तु जो है कहाँ पे हो बताना है, फोकस पर रहता है, फोकसांतर से कम दूरी पर, अनंत पर, फोकसांतर की दुगनी दूरी तथा अनंत के बीच। तो देखिए थर्टी थ्री का एकदम बिल्कुल राइट आंसर आपका बी होगा, फोकसांतर से कम दूरी पर आता है। ओके, थर्टी फोर देखिए क्वेश्चन लेंस की क्षमता होती है फोकस दूरी की दुगनी, फोकस दूरी के बराबर, फोकस दूरी के व्युत्क्रम और फोकस दूरी की तिगुनी। तो देखिए आपने क्षमता बराबर सूत्र पढ़ा है P बराबर वन बटा एफ, वन बटा एफ। तो इसको ना हम व्युत्क्रम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? व्युत्क्रम। तो इसलिए इसका राइट आंसर आपका सी होगा। और जिनका भी कमेंट में चौंतीस का ना सी है वो लोग राइट आंसर। थर्टी फाइव देखिए स्टूडेंट्स, कहता है कि उत्तल लेंस में एफ और टू एफ के बीच रखा जाता है किसी वस्तु को, तब प्रतिबिंब बनता है बड़ा और वास्तविक, छोटा और वास्तविक, छोटा और काल्पनिक, बड़ा और काल्पनिक। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट इसका राइट आंसर आपका एकदम ए होगा, बड़ा भी बनता है और वास्तविक भी बनता है। ओके, थर्टी सिक्स है, दो वक्र पृष्ठों से घिरे ठोस माध्यम को क्या कहते हैं? गोलीय दर्पण, त्रिज्या, गोलीय लेंस और समतल दर्पण। तो मिलाएंगे इसका हम राइट आंसर बताते हैं, आप लोग मिलाइएगा। इसका बिल्कुल राइट आंसर सी होगा, उत्तल लेंस कहते हैं। और जिनका भी कमेंट में उत्तल लेंस है सही है। सैंतीस क्वेश्चन है कि किस लेंस का उपयोग दीर्घ दृष्टि दोष को संशोधित किया जा सकता है? अवतल लेंस ले उत्तल, कभी अवतल कभी उत्तल, डी है बेलनाकार। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स इसका देखिए बिल्कुल राइट आंसर हम बता रहे हैं, उत्तल लेंस होगा, है ना। उत्तल लेंस दीर्घ दृष्टि दोष को दूर करने में इस्तेमाल होता है। और अवतल लेंस जो होता है ना निकट दृष्टि दोष को, इसे भी याद कर लेंगे, जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। आइए इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन थर्टी एट से मिलाते हैं। कहता है थर्टी एट क्वेश्चन कि देखिएगा कि नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार दर्पण के सामने, दर्पण के सामने रखे गए बिंब, बिंब का मतलब होता है वस्तु की दूरी ली जाती है, धनात्मक ऋणात्मक, कभी धनात्मक कभी ऋणात्मक, डी है इनमें से कोई नहीं। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स हम आपके इसके राइट आंसर से मिलाते हैं, अपना कमेंट मिलाइएगा। कभी भी बिंब जो होता है ना वो माइनस होती है, इसलिए थर्टी एट का करेक्ट आंसर बी होगा। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स आज की इस वीडियोस में हमने आप सबको अड़तीस महत्वपूर्ण प्रश्न से मिलाया, देख सकते हैं ये सारे क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण थे। इसमें आपके कितने सही है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये आप ही का चैनल है मेरे प्यारे स्टूडेंट्स। मैंने पहले भी कहा है कि मैं कहाँ हूँ तू ही तू है, ये सब तेरा अंदाज है और मुझ में जो बोलता है ये तेरी आवाज़ है। तो सभी लोग लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को बड़ा बनाइए। इसके लिए mastclasses सदा आपका आभारी रहेगा। हम आप सबको शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि आपने इस वीडियो को अंत तक देखा। Thanks for watching this video. जय हिंद फ्रेंड्स, टाटा, बाय बाय।